राष्ट्रीय संग्रहालय भारत का सबसे महत्वपूर्ण संग्रहालय है, जो नई दिल्ली में स्थित है। इसका निर्माण भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनचास में किया था और इसे 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को सार्वभौमिक रूप से जनता के लिए खोला गया था। स्थान, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली के भूतपूर्व राजधानी क्षेत्र में राजपथ के पास स्थित है। इमारत का डिज़ाइन, संग्रहालय की इमारत भारतीय सांस्कृतिक शैली में निर्मित है और इसमें विभिन्न कला शैलियों के प्रति समर्पित कई पैविलियंस शामिल है। संग्रह, यहाँ कई प्रकार के संग्रह हैं, जो भारतीय इतिहास, कला और सांस्कृतिक धारा से जुड़े हैं। संग्रह में गुहारूप ब्रह्मपुरी, मौर्यकालीन स्तूप, हड़प्पा सभ्यता और मुगल साम्राज्य के अवशेष शामिल हैं। नाश्त्रेल पार्क, संग्रहालय के समीप नाश्त्रेल पार्क में भारतीय सांस्कृतिक विरासत को प्रमोट करने के लिए विभिन्न प्रकार के वृक्षों, पौधों और स्थलीय जीवन का प्रदर्शन होता है। राष्ट्रीय संग्रहालय भारतीय सांस्कृतिक धरोहर को सजीव करने और नए पीढ़ियों को उसके महत्व के प्रति जागरूक करने का महत्वपूर्ण केंद्र है। संग्रहालय का विभाजन, राष्ट्रीय संग्रहालय को विभिन्न विभागों में विभाजित किया गया है, जिनमें कला, भूतपूर्व सांस्कृतिक धरोहर, मूमियोलॉजी, जीव विज्ञान और अन्य सांस्कृतिक अध्ययन शामिल है। विशेष प्रदर्शन, संग्रहालय में नियमित अंतराल पर विशेष प्रदर्शन आयोजित होते हैं, जो आधुनिक कला, भौतिकी और सांस्कृतिक घटनाओं पर केंद्रित होते हैं। डिजिटलीकरण, संग्रहालय ने अपने संग्रह को डिजिटल प्लेटफॉर्मों पर उपलब्ध करने के लिए कदम उठाया है, जिससे लोग दुनिया भर से इससे जुड़ी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। शैक्षिक क्रियाएँ, संग्रहालय ने शिक्षा के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योजनाएँ आयोजित की है, जैसे कि शिक्षकों और छात्रों के लिए कार्यशालाएँ और शैक्षिक कार्यक्रम। स्थायी प्रदर्शन, संग्रहालय की कुछ आदिकालीन और मौर्यकालीन कलाएँ स्थायी प्रदर्शन के लिए भी उपलब्ध हैं, जो आपको उन समयों की विशेषता महसूस कराती है। राष्ट्रीय संग्रहालय भारतीय सांस्कृतिक धरोहर का एक अद्वितीय और संवेदनशील स्थान है, जो देश और विदेशी यात्रियों को एक सांस्कृतिक यात्रा पर लेकर जाता है। राष्ट्रीय प्रतीक, नेशनल एम्बलेम, भारत की गरिमा और सम्मान को प्रतिष्ठित करने वाला एक महत्वपूर्ण प्रतीक है। यहाँ कुछ रोचक तथ्य हैं। डिजाइन, राष्ट्रीय प्रतीक का डिजाइन भारतीय संविधान से लिया गया है और इसमें उदार और साहसी वाणिज्यिक दृष्टिकोण को प्रतिष्ठित किया गया है। शीर्षक, प्रतीक के शीर्षक में अशोक की स्तंभों को दर्शाने वाले चार दर्शनियों से घिरा हुआ है। वायुसेना के पखवाड़े, प्रतीक में एक बाएँ हाथ में एक चक्र और दाएँ हाथ में एक शंख होता है, जिसके आसपास वायुसेना के पखवाड़े होते हैं।
गंगा और यमुना प्रतीक में एक बारह शीतला दो नदियों, गंगा और यमुना का प्रतिष्ठान है, जिन्हें वाहिनी और यमुनी कहा जाता है। सत्यमेव जयते प्रतीक में सत्यमेव जयते शब्द है, जो संस्कृत में सत्य ही विजय होता है का अर्थ है। लालटेन शंख के ऊपर लालटेन दिखाई देती है, जो धार्मिकता की चिन्ह है और उत्कृष्टता को प्रतिष्ठित करती है। राष्ट्रीय प्रतीक भारतीय संविधान और सांस्कृतिकता का प्रतीक है, जो देश की एकता, शक्ति और समर्पण को प्रतिष्ठित करता है।